नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। दिवाली पे अक्सर हमारे घर में ये खीर जो है फ्रेंड्स बची रह जाती है, क्योंकि इसे ऐसे ही खाना कोई पसंद नहीं करता है। तो आज मैं इसी बची हुई खीर से बहुत ही झटपट और बहुत ही टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनाने जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी। यदि पसंद आए तो प्लीज़ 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 एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो या अभी तक SCRIBE नहीं किए हो तो चैनल को SCRIBE करके बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी नाश्ता की रेसिपी। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे 250 ग्राम खीर ले लिया है। इसमें जो इलायची दाना है प्रसाद के रूप में वो भी आ जाते हैं, तो उसको हम लोग निकाल लेंगे क्योंकि वो मीठा होता है इसलिए। और इसमें जो धान के ये छिलके होते हैं, ये लावा जो है, जो खील है वो धान से बनी होती है, तो इसमें छिलके भी थोड़े बहुत आ जाते हैं, तो उसको हम लोग निकाल लेंगे क्योंकि यदि इसे नहीं निकालेंगे और इससे हम लोग कोई भी रेसिपी बनाएंगे तो वो जो छिलके हैं वो मुंह पे आएगा, क्योंकि ना ही तो वो पकता है और ना ही घुलता है। तो बस इसी बात का ध्यान रखना है कि इसको यूज करने से पहले इसके छिलके को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। अब मैं जो इसमें सब्जियां डाल लूँगी वो मैं बता देती हूँ। तो इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ के आलू को काट लिया है बारीक, और एक टमाटर को काट लिया है, दो हरी मिर्च को काट के ले लिया है, आधा नींबू ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज को भी बारीक काट लिया है। तो सारी सब्जियों को एक जैसा काट लेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद एक कढ़ाई गरम करना है, उसमें मैं दो चम्मच तेल का ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे रिफाइन ऑयल लिया है, आप चाहें तो सरसों के तेल में भी इसे बना सकते हैं। तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें थोड़ी सी सरसों के दाने, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा सौंफ डालेंगे इसके तड़के के लिए। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस तीनों चीज़ों से फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हींग का भी डाल देंगे। जब ये सारी चीज़ें भून जाएं अच्छे से तब इसमें हम लोग कड़ी पत्ता डाल देंगे आठ से दस, और दो बड़े चम्मच डालेंगे यहाँ पे मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, हो तो ज़रूर डालें। आज हम लोग kheel ka poha बना रहे हैं जो कि बहुत ही झटपट बनता है। और यहाँ पे देखिए जैसे ही चटकने लगे मूंगफली के दाने, वैसे ही इसमें हम लोग प्याज डाल देंगे, बारीक कटा हुआ प्याज और जो हरी मिर्चें हमने रखा है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च को ऐड कर सकते हैं। यदि ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो और ज़्यादा मिर्ची ले सकते हैं। जब प्याज हमारे थोड़े से भून जाए, एक दो मिनट इसको भून लेंगे। उसके बाद बाकी की सब्जियां भी ऐड करेंगे। तो सब्जियों में मैंने आलू और टमाटर लिया है, आप हरी मटर ले सकते हैं, कॉर्न ले सकते हैं, जो भी सब्जियां पसंद हो वो भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। और इसमें अब हम लोग डालेंगे हल्दी। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी ले लिया है मैंने, और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लेंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाल लिया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम लोग इसे पकाएंगे जब तक कि आलू और टमाटर हमारे सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसको मिक्स करने के बाद ढक देंगे फ्रेंड्स, और ढकने के बाद एक दो मिनट इसको हम लोग पकने के लिए छोड़ देंगे।
तो यहाँ देखिए दो से तीन मिनट के बाद सब्जियाँ जो है सॉफ्ट हो गई है, टमाटर और आलू अच्छे से पक गया है। इस स्टेज पे क्या करेंगे, जब तक हमारे आलू और टमाटर पक रहे थे ना, तब तक मैंने खील को धो लिया है। और धोने के बाद अच्छे से निचोड़ के मैंने इस तरह से थाली में रख लिया है। बहुत ज़्यादा पहले इसको धो के नहीं रखे फ्रेंड्स, नहीं तो ये बहुत सॉफ्ट हो जाती है पानी में जाने के साथ, तो वो सारी घुल जाएँगी पानी में। तो जब हम लोग आलू और टमाटर डालेंगे तेल में पकने के लिए, और जो दो तीन मिनट उसमें पकने में जो टाइम लगेगा, बस उसी समय हम लोग को खील को धो के लेना है और अच्छे से निचोड़ के लेंगे ताकि सारा पानी जो है वो अच्छे से निकल जाए। और बिल्कुल हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे, नहीं तो ये सारी जो है टूट जाएँगी और आपस में मिक्स हो जाएँगी। तो बस इस बात का ध्यान रखना है कि बिल्कुल हल्के हाथों से इसको चलाना है। और इसमें अब थोड़ा सा फ्लेवर और ऐड करेंगे, तो मैं यहाँ पे आधी छोटी चम्मच पिसी हुई चीनी ले रही हूँ। सारे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए आप चीनी भी ले सकते हैं यदि पिसी हुई चीनी अवेलेबल नहीं है तो। उसके बाद कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे फ्रेंड्स, और आधा नींबू का रस यानी दो चम्मच के करीब नींबू का रस डाल लेंगे। इसमें सारे फ्लेवर है फ्रेंड्स, खट्टा, मीठा, तीखा, तो काफ़ी चटपटा सा नाश्ता बन के आता है और बिना मेहनत का बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार होता है। इसको हम लोग एक दो मिनट तक हल्के हाथों से इस तरह से चला के थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे और ये हमारा झटपट बनने वाला और बहुत ही हेल्दी, बहुत कम तेल मसालों में बना हुआ नाश्ता बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स सर्व करने के लिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का ये बहुत ही सिंपल सा रेसिपी आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। तो इसे मैं सर्व कर रही हूँ फ्रेंड्स, थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया गार्निश कर लेंगे और आ, मसाला सेव या फिर सेव भुजिया कुछ भी आप ऊपर से डाल सकते हैं ताकि इसका टेस्ट और भी चटपटा हो जाए। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank.